मैं मंत्री जी मानिय रक्सा मंत्री जी और अपने उन सभी नेताओं का धिर्गे से अभिनंदन करता हूँ जिनके लिप्रत दले भारती जंता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ और भारती जंता पार्टी के सहोगी दल अपना दल एस और निसादराज पार्टी बुक्तर प्रदेश में प्रचंड बहुमत के लिए उप्तर प्रदेश की जंता जनार्दन का हिर्दे से अभिनंदन हिर्दे से आभार और मैं इस उसर पर भारती जंता पार्टी और विचार परिवार के उन पोठ पोठ कारिकरताओं का विनंदन करताओं जिनके लित्रतों है और जिनके परिश्रम से आज भारती जंता पार्टी को अपने सयोगी दमों के साथ इतना प्रचंड बहुमत के साथ प्रदेश में सरकार बनाने का उसर प्राप्त हुआ है भायों में दो पहली बार साथ चड़ों में वे उत्तर प्रदेश बिधान सरहा के चुनाओं सांतिपूर तरीके से संपन हुए और संपन होने के साथ ही आज मदगर्णा के बारे में जो तमान प्रकार के भामक प्रचार फिछले दो तीन दिमों से चलाये जा रहे थे उत्तर प्रदेश की जन्ता जनार्दन की ताकत ने उस भामक प्रचार को दरकनार करते है आज भारती जन्ता पार्टी और सयोगी दलों को प्रकंड भहमत से विजयी बनाया है आज सब को मैं सौसर पर पधाई देता हूँ भारत निर्वाचे नायोग को सांतिपूर तरीके से इस चुनाओ को संपन्य कराने के लिए हिर्दे से धन्यवाद देता हूँ चुनाओ की प्रक्रिया से जुड़ेवे प्रसासन और पुलीस विभाग और अन्य सभी समन्दित विभाग के सभी कार्णिकों को भी हिर्दे से धन्यवाद देता हूँ कि जुनाओ ने करोना जैसी महामारी के बापजूर सांतिपूर तरीके से लोकदंद्र के सपर्व को संपन्द करने में अपना योगदान दिया है उन सब का भी नए हिर्दे से धन्यवाद देता हूँ हम आभार ये हैं आदनी प्रणान मंत्री जी के जिना ने उफ्तर्वरेश को पूरा समय दिया और उफ्तर्वरेश के विकास के साथ साथ उप्तर्ख देश जैसे राज्य में सुसासन की अस्ताकना के लिए के जाने वले हरे एक प्रियास में आदने प्रणान मंत्री जी का मार्ग दर्शन और सयोग सदेव प्राप्त होता रहा है। तो ये प्रचंद बहुमत भारती जनता पार्टी को देश के सबसे बड़े राज्य में प्रात हुआ है। हम सब को स्विकार करते हैं आम जनमानस की आकांसाओं के अंडरूप सबका साथ, सबका विकास, सबका दिश्वास और सबके प्रियास के समंत्र को अंडिकार करते हैं निरंपर आगे बढ़ाना होगा। आपने देखा होगा भारपी जन्ता पार्टी की डबलिंजन की सरकार में पांच वर्सों से लगातार उत्तर प्रदेश के अंदर सुरक्सा का जो माहोल दिया। उत्तर प्रदेश की आस्ता को सम्मान देने का जो कार्य किया। उत्तर प्रदेश के अंदर आदने प्रधान मंत्री जी के मार्क दर्सन में विकास किये कारिक्रमों को जिस मजबूती के साथ आगे बढ़ाने का कार्य किया। और साथी साथ करीब कल्यान का लिए योजनाओं को प्रभावी धंसे आगे वढ़ाने के लिए जो प्रियास प्रारम हुए है आज उसका पैणाम जंता जनारदन ने चातिवाद, परिवारबाद, वंसवाद की राज़्टीपी को पूरी तरह प्लांजली देते हुए दो हजार बाइस में भी भारती जंता पार्टी वो प्रिखंड बहुमत के साथ ये बिज़े श्रीव सब्सक्र पर आई है भाईो बेनो, करोडा काल खंड में भी बिना रुके, बिना ठके, बिना ठके और बिना चुके आदनिये प्रणान मंत्री जी का मार्ग दर्सन और उनका नेत्रत आज भारती जंता पार्टी के एक एक कारे करता को यससी इस जीत के साथ यससी बना रहा है क्योंकि एक-एक कारे करता इस जीत का हटदार रहा है नेत्रत आदनिये प्रणान मंत्री जैसे दुनिया के लोग प्रिय नेता के हाथ में मार्ग दर्सान और उनके सच्वी नेत्रत्व में जो कारेक्रम बिगट पाँच वर्स के अंदर उत्रणवेज के अंदर लागों किये गए आज उसका पेड़ा हमसब के सामने है आप आस्परे करेंगे कि उत्रणवेज जैसे राज्य में सारे 45 लाग गरीबों के लिएक आवास बन जाना उत्रणवेज के अंदर एक करोड पैटालीस लाग घरों तक बिजली पहुँचाना दस करोड से दिक गरीबों को पाँच लाग रुपे की सास्ते पीमा का कबर मिर जाना पंद्रा करोड गरीबों को इस संकट के समय करोणा जैसे संकट के समय उनके घर तक राज़न की मिवस्ताफ लब्ज कराने के लिए संकट का साथी जब लबन इजन की भारती जंता पार्टी की सरकार थी तो दुनिया के अंदर या तमाम एक खड़े प्रकारी जब हम करोणा से लड़ रहे थे जब हम भरस्ता जार और बेमानी से लड़ रहे थे तब ये लोग भारती जंता पार्टी के खिलाब साजीत रचने का कारे कर रहे थे सरकार के खलाब साजीत रचने का कारे कर रहे थे और आज जनता जनारत ने अपने जनादेश के मात्यां से उन सब को एक बार फिर से सवक्सिकार करके उनकी बोलती बंद करने का कान किया है और हम सब को अपने कारियों के मात्यम से एक बार फिर से साविप करना है कि रास्टबाज, सुरक्सा, विकास और सुसासन के मुद्धे पर भार्टी जंता पार्टी को जे प्रचंड बहुमत जंता जनार्दन ने दिया है हम सब की जमेदारी तन्पी है कि इस पर हमें फिर से ख़रा उतरना ही होगा और इस तिसे एक बार में फिर से उत्तरपडेस के अंदर सांतिपूर चनाव संपन होने और जंता जनार्दन ने जो इसमें ब्यापक अपना समर्धन गिया है चनाओं के प्रदी हमने देखा एक खास तोर पर आधियाबादी माताओं ने बहनों ने बेभियों ने आगे आ करके भार्फी जंता पार्टी को प्रजंड बहुमत दिया है अपने सयोग्यों के साथ में आज इसका प्रेडाम है कि भार्फी जंता पार्टी इध्यास बनाने जारी उत्तरवरेस के अंदर इध्यास बनानी की और प्रसर है यह इध्यास जब यह सश्वी नेता होता है नरेंद्र मोदी जी जैसे सश्वी नेता के नेत्रुक्तों में जब प्रजंड बहुमत का यह बहुमत प्राप्त होता है यह प्रजंड बहुमत आज इसकी पढ़दी के रूप में हम सब के सामने प्रस्तुत करता है आज के सोसर पर मैं एक बार फिर से अपने दोरों सयग प्रदे सत्यक्ष ची सथंदर देर सिंग्डी दोनों सयोगियों बरिश्ट सयोगी सी केसो प्रशाद मोरा जी दॉक्टर दिनेश सर्मा जी अपने सयोगी तो निशाद राज पार्टी के चेफ्ट दॉक्टर संजय प्रदेश संगठन के महामंद्री सुनील बंसल जी और प्रदेश के हमारे संगठन के प्रभारी पूर केम्रिय मंद्री सी रादा मोहन सिंग जी की और से पूरे प्रदेश वाश्यों का एक बार फिर से इस परजण्ड भामत के लिए हिर्डे से आभार और अभिनंदन करता हूँ और विश्वास बेक्ट करता हूँ कि ये जीद हमें जबाब देई का एक नया संकेश भी देता है हमें जोस के साथ साथ होस को बनाई रखना है और इस से भी मजबूती के साथ इस से भी मजबूती के साथ हमें आम जन्नानस के आकांसाओं के नरूप एक बार फिर से अपने आपको साबिश करना होगा हम सब का सुभा क्या है कि हम सब के पास दुनिया का सब से असुस्षी नेदा आदनिया स्वी नरेंदर मोदी जी का नित्रप्त और मारत दर्सन है उनके भारत नर्शन में उनके नित्रुत्व में उत्तरप्रदेश देश का नंबर एक प्रदेश बनेगा इस बिश्वाज के साथ हम सब एक बार फिर से पत्तीर करोड जन्ता की सेवा के लिए अपने अपनी भूनिका का निर्वान करेंगे मैं एक बार फिर से आप सभी का फिर्डे से अविनन्दर करता हूँ आपके उत्सा के लिए आपका अभार वेक्ष्य करता हूँ और सांधिकुन चुना संपन करने के लिए इसमें उत्सा के साथ भागिदार बनने के लिए परप्रदेश की जन्पा जनार्दन का भार भारत निर्वाचन आयोग और परप्रदेश के निर्वाचन आज निर्वाचन से जड़ेवे सभीनिकारियों का प्रदेश के चुनाव से चुड़ेवे पूरी प्रसासिनिक और पुलिस तंद्र का और उन सबी का जो प्रद्यक्स और प्रद्यक्स रूप से लोग तंद्र के इस महापर्मों को सांति पूर तरीके से संपन्द करने के लिए यक्तान गिये हैं उन सब को जिरने से धन्यबाद देता हूँ आप सब के प्रद्यमेरी सुपनाएं धन्यबाद जैहिन जैदेश स्री राम जैदेश स्री राम जैदेश